Welcome back, I am Dharmendra sir from DS Institute, Doctor Mukherjee Nagar, Delhi. मेरे प्यारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे एक ऐसा डिमांड कर रहे हैं कि सर स्पोकन कैसे करें, सर स्पोकन और राइटिंग कैसे करूं, सर राइटिंग और स्पीकिंग नहीं हो पाता। तो हमने क्या किया कि एक एक बेसिक को उठाया और उठा करके मैं आपको दे रहा हूं, जिससे आप जितने सेंटेंस चाहो बोल सकते हो, चाहो लिख सकते हो। अब यहाँ पे एक V3 होता है, एक वर्ब का थर्ड फॉर्म है, इसको कितने तरह से यूज कर सकते हो आप, कितने बेहतर बना सकते हो आप, ये आपके लिए कितना बेहतर हो सकता है, इस पर आज चर्चा करेंगे ताकि आप अंग्रेजी बोलने में, लिखने में कभी कोई दिक्कत ना हो। हम बात करें वर्ब के थर्ड फॉर्म की। अब यहाँ पे गौर देखिए, V3 है वर्ब का थर्ड फॉर्म। आप इसको बना सकते हो adjective, बना सकते हो noun, बना सकते हो वर्ब, बना सकते हो non finite verb, बना सकते हो पास्ट पार्टिसिपल। अब ये है क्या सर, इसके बारे में चर्चा करके एक एक पार्ट उठाता हूं, आपको समझाने का प्रयास करता हूं मैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि V3 के बारे में आपने बचपन से सुना होगा। अगर मैं वर्ब की बात करूं, एक टर्म को उठाऊं तो आपने टेंस का नाम तो सुना होगा। तो एक V3 के माध्यम से आप हर तरह से यूज कर सकते हो। तो हमने कहा कि V3 as a verb, यानी वर्ब की तरह आप इसका यूज कर सकते हो, आपको पता होना चाहिए। तो कहां कर सकते हैं भाई, तो सब्जेक्ट के बाद बस ध्यान देना आप, हैज लगाओ, हैव लगाओ, हैड लगाओ, इसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आप लगा सकते हो। यह हो गया प्रेजेंट और यह हो गया पास्ट, ये दोनों हो गया परफेक्ट टेंस, जिसको हम टेंस का नाम देते हैं। जैसे हमने बोला I have gone there, तो गॉन यहां क्या हुआ, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया। आप बोल सकते हो he has come here, he has come here, I have gone there, है ना। तो यहां पे हमने हैज, have, had का प्रयोग कर सकते हैं। ये हैज के स्थान पे आप हैड का प्रयोग कर सकते हो, I have के स्थान पे हैड का प्रयोग कर सकते हो, I had gone there, he had come here. तो यहां पे क्या हुआ, प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस का मिश्रण हुआ। यहां प्रयोग हम लोग कर सकते हैं V3 को एज अ वर्ब के रूप में। अब हम देखें तो वर्ब की तरह हम is am are का प्रयोग सेकंड कर सकते हैं। कहां कर सकते हैं भाई, तो पैसिव वॉइस में। कहां कर सकते हैं वो ध्यान दो कि subject plus is am are. अब is M R हो या वाज वर हो, तो इसके साथ भी आप वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा सकते हो। Is am are was were plus verb का थर्ड फॉर्म, ये क्या हो गया, पैसिव वॉइस। जैसे हमने कहा कि मुझे चुन लिया जाता है, तो हमने कहा I am selected, I am selected, मुझे चुन लिया जाता है। तुम्हें पढ़ाया जाता है, you are taught, तुम्हें पढ़ाया जाता है, you are taught, you are taught. इस तरह से आप वर्ब का यूज वर्ब की तरह कर सकते हो, V3 का प्रयोग आप वर्ब की तरह कर सकते हो। अगला सेंस देखिए, अगर आप चाहो तो V3 का प्रयोग पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट के साथ हैज, have, had के साथ आप बीन लगा करके वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा सकते हैं। जैसे हमने कहा मुझे चुन लिया गया है, I have been selected. हमने क्या कहा? I have been selected, मुझे चुन लिया गया है। तुम्हें अंग्रेजी पढ़ाया गया है, you have been taught English, तुम्हें अंग्रेजी पढ़ाया गया है, you have been taught English. मुझे चुन लिया गया है, I have been selected. सब्जियां बेची गई हैं, वेजिटेबल्स have been sold, तो बेची गई हैं have been sold, बेची गई थी हैड बीन सोल्ड। तो इसका एक प्रयोग देख लिया आपने। तो इस V3 की तरह आप सारे टेंसेज में, सारे वॉइसेज में आप इसका प्रयोग कर सकते हो एज अ वर्ब, राइट। अब देखते हैं कि V3 का नेक्स्ट यूज क्या है। V3 का जो नेक्स्ट यूज है आप देख रहे हो एज अ noun, यानी V3 को आप noun बना सकते हो बच्चे, यानी V3 as a noun. अब बताओ noun का मतलब क्या होता है? सब्जेक्ट। अब noun का मतलब सब्जेक्ट बात होती है, यानी कि आप कर सकते हो V3 plus is plus V3। अब देखो इज तुम्हारा वर्ब, is तुम्हारा वर्ब है, ये क्या हो गया सब्जेक्ट, ये क्या हो गया ऑब्जेक्ट। जैसे हो गया सो हो गया, डन is done, हो गया सो हो गया, डन is done, है ना। लिखित है, लिखित है, लिखित लिखित है, है ना। हो, इसका हिंदी क्या हुआ? हो गया सो हो गया, डन is done, लिखित लिखित है, written is written, written is written, लिखित क्या है? लिखित लिखित है, डन is done, हो खत्म हो गया तो खत्म हो गया, finished is finished, finished is finished, done is done. Clear? तो आप इसका प्रयोग कर सकते हो एज अ noun. किसका प्रयोग? वर्ब के थर्ड फॉर्म को आप इसका प्रयोग कर सकते हो। अगला प्रयोग देखिए, हम लोग V3 का प्रयोग कर सकते हैं एज एन adjective. अब एज एन adjective क्या है वो जानने का प्रयास करें, यानी V3 का आप काम कर रहे हो एज एन adjective, यानी V3 का प्रयोग आप adjective के जैसा कर सकते हो। कैसे, वो ध्यान दीजिए। हमने कहा I met, मैं मिला, I met a Disappointed girl, I met a disappointed girl. अब ध्यान दीजिए बच्चे कि जब कोई वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग noun से पहले किया जाए तो उस adjective को हम कहते हैं वर्ब का, यानी adjective कहते हैं। जब कोई v3 का प्रयोग noun से पहले किया जाए, एक गर्ल यहां पे क्या है बाबू, गर्ल क्या है बच्चे, noun. तो जब कोई v3 का प्रयोग noun से पहले किया जाए उस v3 का नाम होता है adjective, और उसी को हम पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं, पास्ट पार्टिसिपल, और इसी को हम non finite भी कहते हैं। non finite यानी non finite का मतलब हुआ यानी कि सब्जेक्ट के बाद जो वर्ब होता है उसे हम finite verb कहते हैं, और सब्जेक्ट वर्ब के बाद अगर कोई वर्ब लाया गया हो तो उसे हम non finite verb कहते हैं। तो यहाँ पे यह भी वर्ब है, यह भी वर्ब है, तो यह वर्ब सब्जेक्ट के पास है इसलिए finite verb, और जो सब्जेक्ट से डिस्टेंस में है उसे कहते हैं non finite. तो ये आपका हो गया non finite form of the verb, यानी non finite भी यही है, adjective भी यही है, पास्ट पार्टिसिपल भी यही है, और कोई इसे काट नहीं सकता, चाहे कहीं भी पढ़ रहे हो, तूफान हो, दुनिया का कोई टीचर कहीं पढ़ रहे हो आप, इसको आप ध्यान रखना, जो पढ़ा रहा हूं यही सत्य है, इसी को मानो, तभी आप एक एक वर्ड को सीख पाओगे, कॉन्फिडेंस आ पाएगा, नहीं तो आप डगमगाते रहोगे कॉन्फिडेंस में। इसके कई नाम है, कोई कहे v3 है, बिल्कुल कहो कि हाँ भाई v3 है, कोई कहे adjective है, noun से पहले है, adjective है, कोई कहे पास्ट पार्टिसिपल है, बिल्कुल पास्ट पार्टिसिपल है, कोई कहे non finite है, बिल्कुल non finite है। यानी कि v3 का प्रयोग अगर noun से पहले किया जाए तो वह v3 past participle कहा जाता है। बाकी v3 का प्रयोग as a verb, as a voice, as a noun आप कर सकते हैं। एक ही अंग्रेजी का सिलेबस इतना सा है बेटा, एकदम छोटा सिलेबस है, बस सिस्टमेटिक आप यूट्यूब पे फॉलो करो, अंग्रेजी आपका बेहतर हो जाएगा। हमने दावा उठाया है, बीड़ा उठाया सिखाने का, तो आप सीख जाओगे। तो हमने कहा I met a disappointed girl. Example और सुन लीजिए, हमने कहा I met a tired man, हमने कहा I met a tired boy. Tired का मतलब क्या हुआ, थका हुआ लड़का। तो कोई भी थका हुआ हो, टायर्ड हो, वहां भी प्रयोग कर सकते हैं। कहा he carried a loaded gun, he carried a loaded gun. Gun क्या है, noun, और noun से पहले लोडेड क्या हो गया, adjective. तो he carried a loaded gun, तो यहां पे जो लोडेड वर्ड है वो क्या हो गया, adjective हो गया। इस तरह से बच्चे उसी को हम, जिसको हम कहते हैं adjective, वही कहलाता है पास्ट पार्टिसिपल और वही कहलाता है non finite. यानी तीनों फॉर्म आप देखो तो लगभग एक का ही नाम है, v3 का ही नाम है, उसी v3 को पास्ट पार्टिसिपल भी कहते हैं। दुनिया के सारे adjective, दुनिया के सारे adjective v3 नहीं है, लेकिन जो v3 होगा वो पास्ट पार्टिसिपल हम उसको बना सकते हैं according to the nature of. जैसे बोलते हैं लिखित पत्र, Written letter. अब लेटर क्या है? noun. noun से पहले क्या हो गया? रिटन। रिटन क्या हो गया? V3। V3 का मतलब क्या हुआ? adjective. adjective का मतलब क्या हो गया? पास्ट पार्टिसिपल, है ना, लिखित लेटर। तो I found a written letter. तो रिटन कोई भी noun से पहले आप लगा सकते हो, आप V3 लगा सकते हो, वो आपका हो जाएगा क्या? Past participle. लिखित पत्र। हमने कहा खोया गया चश्मा, तो हमने क्या किया? खोया हुआ, लॉस्ट स्पेक्टेकल्स। तो जो भी noun से पहले आप लगा दो, जो काम हो गया, फिनिश्ड हो गया। V3 का मतलब क्या होता है? Finished action. तो जहां भी फिनिश्ड लगा दोगे V3 का प्रयोग आप कर सकते हो, उसी को हम पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। ठीक है, इसके साथ आप सारे बच्चों को मदद करिए और आपको पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you very much.